तो दोस्तों ये है नोवा का Nova N G double one five four trimmer का बॉक्स पैक। दोस्तों ये एक all in one multi groomer है। दैट मीन्स यहाँ पर आपको बॉडी ग्रूमर, हेयर trimmer या फिर बाकी सारी जितनी सारी चीज़ें हैं, ब्रेड trimmer, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे और भी सारी चीज़ें मिल जाएंगे। और इस trimmer का कुछ स्पेशल स्पेसिफिकेशंस हैं जो मैं आपको वीडियो में अंदर में धीरे धीरे बताते रहूँगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं सबसे पहले बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मिल जाती है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। दोस्तों ये रहा बॉक्स का टॉप पोर्शन और इस टॉप पोर्शन में हमें trimmer देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं trimmer देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ में इस trimmer का जो चार एक्स्ट्रा ब्लेड है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है और एक ब्लेड trimmer के अंदर लगा हुआ है। टोटल आपको यहाँ पे पांच ब्लेड्स देखने को मिल जाता है। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो देखते तो बहुत से लोग हैं, पर एक चीज़ बुरी लगती है दोस्तों, ज़्यादातर लोग सब्सक्राइब नहीं करते और लाइक भी नहीं करते, पर देख सब लेते हैं। हालांकि जितने भी लोग क्वेश्चन वगैरह भी करते हैं वो सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं और लाइक भी नहीं करते। अगर वीडियो थोड़ा अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो यार। तो मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ, ये वाला जो ब्लेड है ये शेवर है, यानी इसके जरिए अगर आप दाढ़ी काटिएगा तो आपका जो दाढ़ी है पूरी तरह से शेविंग की तरह ही ट्रिम होगा। उसके बाद दोस्तों ये जो trimmer है ये स्पेसिफिकली बियर्ड trimmer के लिए दिया गया, आपकी दाढ़ी काटने के लिए दिया गया है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये जो ब्लेड है ये प्रिसीशन trimmer के लिए दिया गया है, जो छोटे छोटे एरिया है उन जगह को काटने के लिए यहाँ पे दिया गया है। और ये जो आखिरी जो ब्लेड यहाँ पर एक्स्ट्रा के अंदर मिल जाता है वो है ये ये नोज हेयर trimmer है और इसके जरिए आप कान का जो बाल है, अपने कान का जो बाल है उसको भी आप इसके जरिए काट पाएंगे। और एक ब्लेड आपको trimmer के साथ लगा हुआ देखने को मिल जाएगा और वो है ये वाला ब्लेड, ये एक्चुअली हेयर ट्रिमिंग ब्लेड है। तो दोस्तों एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर जो बियर्ड ट्रिमिंग ब्लेड अलग से दिया गया है और हेयर ट्रिमिंग ब्लेड अलग से दिया गया है। इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि आप हेयर ट्रिमिंग यानी बाल काटने के लिए जो ब्लेड दिया गया है उसके जरिए आप दाढ़ी नहीं काट पाएंगे, और ऐसा भी नहीं है जिसके जरिए आप दाढ़ी काट पाएंगे उसके जरिए आप बाल नहीं काट पाएंगे। ये लगभग सेम ही है। इसका जो टीथ है उसका सिर्फ एक थोड़ा ज्यादा चौड़ा है और एक थोड़ा नैरो है, थोड़ा कम चौड़ा है। तो ये सारी डिफरेंस मैं वीडियो में आगे आपको दिखाने वाला हूँ जब trimmer को मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों इस trimmer के जितने भी ब्लेड्स हैं ये सब के सब स्टेनलेस स्टील का मटेरियल से बना हुआ है और बाकी जो मेटल पार्ट्स को छोड़ के जो पार्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि मान लीजिए ये वाला सामने वाला पार्ट तो ये स्टेनलेस स्टील का है जो यहाँ पे शाइन कर रहा है स्टील कलर का, ये स्टेनलेस स्टील का है और ये ब्लैक ये फाइबर का बना हुआ है। दोस्तों बॉक्स के नीचे की तरफ देखिएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सबसे पहले ये एक डॉक। दोस्तों ये जो है ये स्टैंडिंग डॉक है, यहाँ पर आप trimmer को रख पाएंगे, सारे ब्लेड्स और कॉम्स को यहाँ पर रख पाएंगे। इसके अलावा इसका जो स्पेशलिटी है यहाँ पर आपको इसका, और दोस्तों इस डॉक के जो स्पेशलिटी है, यहाँ पर अगर आप चाहे trimmer को स्टैंडिंग रखकर ही चार्ज कर सकते हैं। उसके लिए पीछे की तरफ यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिया गया है और यहाँ पर जो पोर्ट है इसको कनेक्ट करने के लिए, करंट के साथ कनेक्ट करने के लिए केबल आपको दिया गया है, जो कि दोस्तों ये वाला है। इसका ये वाला पोर्ट डॉक के पीछे की तरफ यहाँ पे कनेक्ट करना है। और दूसरा जो साइड है, ये टाइप ए साइड है, इसको आप लैपटॉप डेस्कटॉप का जो यूएसबी पोर्ट है वहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप चाहे दोस्तों तो इसको आप घर का जो फोन चार्जिंग अडेप्टर है उसमें भी कनेक्ट कर सकते हैं। पर दोस्तों याद रखिएगा, फोन चार्जिंग अडेप्टर का जो वोल्टेज हो जाना चाहिए मैक्सिमम टू वाट का होना चाहिए, यानी फाइव वोल्ट टू एम्पियर, ओके, या फिर ten volt one ampere. Total ten watt का चार्जर होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं तो डैमेज हो सकता है और आप बाद में इसको डैमेज का जो वारंटी है उसको क्लेम भी नहीं कर पाएंगे अगर इस तरह से डैमेज होता है तो। तो ये नेसेसरी है दोस्तों। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर कुछ चीजें और, और है। ये जो प्लास्टिक है दोस्तों, इसको मैंने पहले ही टीयर कर लिया था, तो ये आपको सील पैक दिखने को मिलेगा जब आप ऑर्डर कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ये कुछ फॉर्म्स, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिक है, उससे पहले मैं एक बता देता हूँ कि यहाँ पर एक स्ट्रीमर को क्लीन करने के ट्रिमिंग ब्रश दिया गया है और ट्रिमिंग ऑयल भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो आपको trimmer के ब्लेड वगैरह और भी अंदर का जो चीजें वहाँ पे देना पड़ेगा। इसका भी वीडियो मैं लाऊंगा, हर एक trimmer का मैं लाता रहता हूँ और इसका भी लाऊंगा, क्योंकि दोस्तों ये जो trimmer है ये Waterproof है, तो आप इस trimmer को अच्छी तरह से धो सकते हैं। इससे पहले एक वीडियो मैंने बनाया था वीजीआर का, वो भी Waterproof था और वहाँ पे मैंने शैम्पू वगैरह का भी इस्तेमाल किया था। इसके पीछे कुछ कारण था, वो भी मैंने वीडियो के अंदर बताया था। सारे वीडियोस का लिंक्स मैं दे दूंगा और trimmer का जो प्लेलिस्ट है, जितने भी ट्रिमर्स मैंने रिव्यू किए उनका भी लिंक कार्ड में आपको मिल जाएगा, आप चाहे तो जाकर देख सकते। तो दोस्तों यहाँ पर trimmer का जो कॉम्स दिए गए हैं इनका दो ग्रुप्स हैं। एक ये जो चार कॉम्ब आप देख रहे हैं ये हेयर ट्रिमिंग ब्लेड का कॉम्ब है, ये चार कॉम्ब। और ये जो सिंगल ब्लेड आप देख रहे हैं ये एक्चुअली में दिया गया है बियर्ड ट्रिमिंग ब्लेड के लिए। दाढ़ी काटने वाला जो स्पेसिफिक जो ब्लेड दिया गया है उसमें ही सिर्फ ये अटकेगा, ये चार नहीं अटकेंगे। और ये चार दिए गए हैं आपकी बाल काटने के लिए जो ब्लेड दिए गए हैं उनमें ही अटकेंगे, ये वाला बाल काटने वाले ब्लेड में नहीं अटकेंगे। मैं दिखा देता हूँ दोस्तों, trimmer का ये जो ब्लेड आपको बॉक्स पैक में लगा हुआ दिखेगा ये एक्चुअली टी शेप वाला ब्लेड है, ये बाल काटने वाला ब्लेड है दोस्तों। और इस ब्लेड के लिए ही ये चार कॉम्ब्स दिए गए हैं। ये चार कॉम्ब्स सिर्फ इस ब्लेड में ही अटकेगा दोस्तों। देखिए सामने की तरफ अटकाना पड़ेगा, उसके बाद पीछे में प्रेस करना पड़ेगा, ये क्लिप की तरह अटक जाएगा। ये चार ब्लेड्स यहाँ पे अटकेगा और ये जो सिंगल ब्लेड है ये यहाँ पर नहीं अटकेगा। अब देखकर समझ ही सकते हैं इसका जो ब्लेड का साइज है ये इसका कॉम्ब से बड़ा है, ठीक है। चार सेटिंग में एक है ये वाला, ये थ्री एम एम का सेटिंग मिल जाता है, उसके बाद छह एम एम का सेटिंग मिल जाता है, उसके बाद नौ एम एम का सेटिंग और उसके बाद बारह एम एम का सेटिंग। तो यहाँ पर बाल काटने वाले ब्लेड के लिए ही आपको सिर्फ चार सेटिंग मिल जाता है। और अगर बाल काटने वाले सिर्फ ब्लेड की बात करें, सिर्फ ब्लेड बियर्ड ब्लेड की बात करें, तो यहाँ पर सिर्फ ब्लेड में आपको 0.5 एम एम का सेटिंग देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इन चार ब्लेड्स को मैं अभी हटा देता हूँ। अब आ जाता है जो दाढ़ी काटने वाला जो ब्लेड है, दाढ़ी काटने वाला जो ब्लेड है उसको मैं लाता हूँ और यहाँ पर अटैच करता हूँ। सबसे पहले मैं दिखा देना चाहूंगा इन दोनों ब्लेड्स में क्या डिफरेंस है। देखिए दोस्तों, दाढ़ी काटने वाला ब्लेड ये है और ये जो बाल काटने वाला ब्लेड है। तो यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, इन दोनों ब्लेड्स में कितना अंतर है। ये थोड़ा नैरो है दाढ़ी काटने वाला ब्लेड, और बाल काटने वाला ब्लेड टी शेप है और इसका जो ब्लेड है वो थोड़ा सा वाइडर है, ठीक है। तो मैं ये दाढ़ी काटने वाले ब्लेड को यहाँ पर अटैच करता हूँ। और अब दोस्तों यहाँ पर एक ट्विस्ट है, ये जो कॉम्ब दाढ़ी काटने वाले ब्लेड के लिए दिया गया है इसमें कुछ स्पेशल मैटर है। यहाँ पर आप देख पा ही रहे होंगे दोस्तों कि यहाँ पर लिखा हुआ है तीन चार पाँच छः एम एम, मतलब यहाँ पर आपको टोटल चार सेटिंग मिल जाता है एक ब्लेड में। तो ये सवाल आएगा ही आएगा कि ये चार सेटिंग एक ब्लेड में कैसे मिल जाता है। तो ये सिर्फ एक स्लॉट का गेम है दोस्तों। ये अंदर में आप ये चार स्लॉट देख पा रहे हैं दोस्तों, ये चार स्लॉट में आपको चार अलग अलग सेटिंग देखने को मिल जाएगा। ये चार स्लॉट में चार बार आपका जो ट्रिमर का ये वाला जो ब्लेड है ये अटकेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। पहली बार जब आप इस ट्रिमर को ऐसे अटैच करेंगे तो पहली बार अटकेगा, एक क्लिक साउंड होगा। तो दोस्तों ये होगा पहली बार, और ये पहली बार अटकेगा तो इसका जो लेंथ सेटिंग हो जाएगा सिक्स एम एम, क्योंकि इसका जो साइज है ये बहुत चौड़ा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लेड इस कंडीशन में है। दूसरा जो है दूसरी बार अटकेगा तो ये हो जाएगा फाइव एम एम, ठीक है, और ये ब्लेड थोड़ा पहले की तरफ आएगा। और अभी तीसरी बार आप ऐसे प्रेस करेंगे फिर अटकेगा, तो ये चार एम एम का सेटिंग आपको मिल जाएगा। ब्लेड देखिए अब यहाँ तक आ गया है, इसका जो लेंथ है वो छोटा होते जा रहा है। अब लास्ट ये थ्री एम एम का सेटिंग, ब्लेड देखिए एकदम सामने की तरफ में आ गया है, एकदम यहाँ पे टिप पर आ गया है इस कॉम्ब का। तो ये हो गया थ्री तीन एम एम का सेटिंग। अगर आप बात कीजिएगा कि चार सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाता है, इन चार सेटिंग को छोड़ के अगर आप बियर्ड ब्लेड्स का इस्तेमाल कीजिएगा तो यहाँ पर आपको zero point five M M का सेटिंग देखने को मिल जाएगा, सिर्फ आप खाली ब्लेड से अगर ट्रिम कीजिएगा। तो दोस्तों एक यहाँ पे समझने वाली बात है, जो दाढ़ी काटने वाला ब्लेड दिया गया है और जो बाल काटने वाला ब्लेड दिया गया है, इन दोनों ब्लेड्स को अलग अलग दिया गया है सिर्फ इस कॉम्ब, इसकी कॉम्ब की वजह से। पर ऐसा नहीं है कि आप जब दोनों ब्लेड विदाउट कॉम्ब के इस्तेमाल करेंगे, दाढ़ी काटने वाला हो या फिर बाल काटने वाला हो, इन दोनों के जरिए आप बाल भी काट पाएंगे। सिर्फ ब्लेड की बात कर रहा हूँ, कोई कॉम्ब नहीं, सिर्फ ब्लेड की बात कर रहा हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में आप दाढ़ी भी काट पाएंगे एक दूसरे के ब्लेड से, और एक दूसरे के ब्लेड से आप चाहे तो अपना सर का जो बाल है वो भी काट पाएंगे। ट्रिमर का जो ब्लेड है स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। जितने भी ब्लेड्स इस ट्रिमर में इस्तेमाल किए गए सारे के सारे स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। और ट्रिमर के ऊपर की तरफ यहाँ पे एज यूजुअल नोवा का ब्रांडिंग नेम देखने को मिल जाता है। और ये जो है ये ट्रिमर का जो पावर ऑन ऑफ बटन है वो है, मैं ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। और इसको आप ट्रेबल लॉक की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको प्रेस करके होल्ड करके रखना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, प्रेस करके होल्ड करके रखने पर ट्रेबल लॉक ऑन हो जाता है। तो यहाँ पर एलईडी सेक्शन में दो, एक तीन, दो तीन बार ब्लिंक होगा, that means treble lock on हो गया। सिंगल प्रेस करने पर ये फिर से वही दिखाएगा क्योंकि ये ट्रेबल लॉक ऑन हो गया। ये चाइल्ड लॉक भी है, आपके घर में अगर बच्चे वगैरह हैं तो यहाँ पर प्रेस करने पर ट्रेबल लॉक अगर एक्टिव है तो प्रेस करने पर ऑन नहीं होगा, ये रिस्की नहीं है, सेफ हो जाता है। तो फिर से इसको अनलॉक करने के लिए प्रेस करके होल्ड करके रखिएगा तो ये ऑन हो जाएगा फिर से। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये एलईडी सेक्शन यहाँ पे दिया गया है। चार्जिंग एलईडी देखने को मिल जाएगा कि कितना परसेंट चार्ज हो रहा है, या फिर जब ट्रिमर ऑन रहेगा, जैसे कि अभी मैं आपको ऑन करके एक बार दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पर आपको कितना परसेंट चार्ज हो रहा है वो भी जब चार्ज होगा आपको दिखा देगा ये ट्रिमर, और जब आप ट्रिमर को इस्तेमाल करेंगे तो कितना परसेंट चार्ज है वो भी आपको शो कर देगा। 20%, 40%, 60, 80 एंड 100, ये पांच लेवल पे शो करेगा। नीचे की तरफ देखिएगा तो यहाँ पर आपको इस ट्रिमर का जो बैटरी चार्जिंग पोर्ट है वो देखने को मिल जाएगा। इस ट्रिमर के अंदर में टोटल 800 एम एच का बैटरी दिया गया है और इसको फुल चार्ज होने में करीब डेढ़ घंटा टाइम लग जाता है और इसके जरिए में आपको टोटल बैटरी बैकअप मिल जाएगा 170 मिनट। काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों 170 मिनट। लगभग आपको दो घंटा 50 मिनट, यानी अगर अप्रोक्सीमेटली मतलब बताया जाए तो लगभग तीन घंटे के आसपास आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ डेढ़ घंटा चार्ज करना है पर उसको बैटरी बैकअप को ज़्यादा मिल रहा है। That means यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों। ट्रिमर के पीछे की तरफ में यहाँ पर ग्रिपिंग के लिए थोड़ा डिज़ाइन किया गया है और यहाँ पे ट्रिमिंग की कंपनी का कुछ मॉडल वगैरह का डिटेल्स दिया गया है। इस ट्रिमर की अगर बॉडी की बात करें तो ये सिर्फ नॉर्मल फाइबर से बना हुआ है दोस्तों। इस ट्रिमर को चाहे तो आप कॉर्ड लेस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बैटरी के ऊपर डिपेंड करके, या फिर अगर आप चाहे मतलब कि अगर आपकी ट्रिमर के अंदर बैटरी नहीं है पर दाढ़ी काटना ज़रूरी है तो वैसे सिचुएशन में ट्रिमर का जो चार्जिंग केबल है उसको कनेक्ट करके भी आप दाढ़ी काट सकते हैं, यानी डायरेक्टली कॉर्डेड ट्रिमर की तरह भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रिमर के अंदर में आपको I P X seven waterproof level देखने को मिल जाता है। इसके जरिए ब्लेड तो स्टेनलेस स्टील का है ही, वो उसको तो आप धो ही सकते हैं, पर बॉडी को भी अगर आप चाहे पूरी तरह से डुबो कर पानी के अंदर डुबो के वॉश कर सकते हैं। वॉशिंग प्रोसेस क्या है, कैसे कैसे करना है, कौन सी चीज़ें नहीं करनी है, उसका भी वीडियो मैं लाने वाला हूँ, लिंक वगैरह आपको थोड़े दिन में मिल जाएगा। और एक चीज़ जो ऑनलाइन में आपको शायद गलत देखने को मिल जाए, इसका जो वारंटी है वहाँ पर थोड़ा गलत तरीके से दिया गया है। इसमें एक्चुअली में आपको दो साल की वारंटी देखने को मिल जाएगा और ये मैं बॉक्स पैक के ऊपर लिखा हुआ है, मैंने देखा है, और ये वर्ल्ड वाइड है। मान लीजिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं इंडिया के बाहर जा रहे हैं इस ट्रिमर को लेके, तो वैसे कंडीशन में अगर आप चाहे तो इंडिया के बाहर में भी इस ट्रिमर का वारंटी आप क्लेम कर सकते हैं जहां पर भी आप रहें। तो दोस्तों इस ट्रिमर की और भी डिटेल्स वीडियो मैं लाने वाला हूँ। आज की ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।